Ghaziabad में देर रात बर्निंग कार की घटना देखने को मिली। कार और ठेले की टक्कर से कार जलकर खाक हो गई। मामला Ghaziabad के Kaushambi का है, जहां टक्कर के बाद कार में विस्फोट हो गया, जिससे कार ने आग पकड़ ली। सूचना के बाद पहुंची fire brigade ने आग पर काबू पा लिया। ये तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस प्रकार से ये कार तुरंत ही जलकर खाक हो गई और आग इतनी भयंकर लगी कार के अंदर कि कार तुरंत ही जलकर खाक हो गई और धू धू कर जो आग थी, जो आग की लपटें थी, जो धुआं था, वो पूरे आसमान में छा गया। आप ये देख सकते हैं कि fire brigade की टीम किस प्रकार से मशक्कत कर रही है इस कार की आग को बुझाने के लिए। ये कार का जो हादसा है, ये कार और ठेले की टक्कर में हुआ था। आपको बता दें कि कार ठेले से टकराई थी, जिसके बाद कार में एक विस्फोट हुआ और विस्फोट इतना भयानक था कि आप इन तस्वीरों से खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि कार के अंदर ये विस्फोट कितना भयानक हुआ होगा। विस्फोट इतना भयानक था कि कार मौके पर ही जलकर पूरी खाक हो गई और कार को देखकर साफ तौर पर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि धमाका काफी धमाकेदार हुआ होगा। आप ये देख सकते हैं कि fire brigade की टीम के जो लोग हैं वो किस तरीके से आग को काबू करने की कोशिश कर रहे हैं और जल्द से जल्द आग बुझाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो आग है वो और कहीं भी ना फैले। और आप ये धुएं के गुब्बारों को देखकर खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि कार में कितनी भयंकर आग लगी होगी, जिसको बुझाने के लिए fire brigade की टीम मौके पर पहुंची। आप ये तस्वीरों में देखिए, आप ये तस्वीरों में देख सकते हैं कैसे ये आग जलकर तुरंत मौके पर ही खाक हो गई। ये देख सकते हैं fire brigade की गाड़ियां आते हुए।